नमस्कार दोस्तों, मैं आपका Nirankar VERMA और जलवायु विज्ञान का एक और प्रश्न हम लोग देखते हैं। देखिए, प्रश्न दिया हुआ है, निम्न कथनों पर विचार करें और उपयुक्त कथनों को देख करके जो नीचे कूट दिया गया है उसमें कह रहा है कौन सा कथन असत्य है। ध्यान दीजिएगा, असत्य को आप अंडरलाइन करेंगे। पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है, ऑक्सीजन प्रज्वलन में यानी कि इग्निशन में सहायक गैस है, हेल्प करती है। जो आग जलती है उस आग जलने में ऑक्सीजन सहायता करने वाली गैस है, बेसिकली ये कह रहा है। तो अब ध्यान दीजिए, ऑक्सीजन की उत्पत्ति वास्तव में ज्वालामुखीयता क्रिया के द्वारा आरंभ में वो 18 आइसोटोप्स के रूप में हुई थी, बट बाद में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा दिन प्रतिदिन ऑक्सीजन गैस बढ़ती चली गई। यह गैस जो होती है यह वास्तव में आग को जलाने में सहायता करती है। विदाउट ऑक्सीजन आग नहीं जल सकती। तो इसका परसेंटेज अगर देखें तो हमारे वायुमंडल में इसका परसेंटेज लगभग 21% के आसपास है। तो इसका मतलब यह है कि पहला स्टेटमेंट हमारा सही है, ये करेक्ट आंसर है। दूसरा क्या है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन को तनु करके यानी डाइल्यूट करके प्रज्वलन का नियमन करती है, यानी कि रेगुलेट करती है। तो ध्यान दीजिए, जो नाइट्रोजन है यह हमारे वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में है, लगभग कितना, 78% के आसपास। और यह नाइट्रोजन एक फिलर गैस भी है। और हमने बताया था आपको कि फिलर गैस है क्योंकि आप देखेंगे कि जो जलवाष्प की मात्रा है विषुवत रेखीय क्षेत्र में अधिक होती है और ध्रुवों पर जा कर के कम हो जाती है वो, क्योंकि वहाँ टेम्परेचर कम होता है तो वाष्पीकरण का दर भी कम होता है। इस कारण से जिस अनुपात में जलवाष्प की मात्रा ध्रुवों की ओर घटती है वैसे वैसे उसकी जगह को नाइट्रोजन फिल करती है और ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ती चली जाती है। तो आप ध्यान दीजिए, जो नाइट्रोजन है बेसिकली इसका काम क्या होता है, यह जो <clears throat> oxygen होता है उसको डाइल्यूट कर देता है, तनु कर कर आग को जलाने में, आग को, आग के प्रज्वलन को ये क्या करती है, रेगुलेट करती है। हम कह सकते हैं कि इग्निशन को रेगुलेट करने वाली नाइट्रोजन गैस होती है। तो इस आधार पर यह भी स्टेटमेंट क्या है, सही है। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड जीवाश्म ईंधन के प्रज्वलन का उत्पाद्य है। मतलब क्या कह रहा है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है, आप जानते हैं कि यह एक ग्रीन हाउस गैस के रूप में है और अगर इसका परसेंटेज देखें तो zero point zero zero four percent के आसपास हो गया है। और देखा जाए तो ज्वालामुखीयता के द्वारा जब वायुमंडल का निर्माण हो रहा था तभी से यह गैस आई और मानवजनित गतिविधियों के कारण जो जीवाश्म ईंधन का प्रज्वलन किया जा रहा है, जैसे पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, कोयला, ये सब जो ईंधन जलाए जा रहे हैं उससे कार्बन डाइऑक्साइड की क्या हो रही है, उत्पत्ति हो रही है। तो दिन पर दिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ती चली जा रही है। तो एक तो ये चीज़ हो गई। साथ ही साथ आप देखेंगे कि इसी कार्बन डाई ऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ने के कारण दिन पर दिन ग्रीन हरित गृह प्रभाव यानी कि ग्रीन हाउस इफेक्ट का प्रभाव भी बढ़ रहा है, जिसके कारण पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है, जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए एक उत्तरदायी कारक है। तो हम कह सकते हैं कि यह भी स्टेटमेंट क्या है, सही है। यानी कि हम जब जीवाश्म ईंधन को जलाते हैं, पेट्रोलियम, कोल और नेचुरल गैस आदि, तभी ये कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है। हालांकि और भी कारण हैं, लेकिन मुख्यतः जो इसमें दे रहा है वह जीवाश्म ईंधन दे रहा है। तो यह स्टेटमेंट भी सही है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है ओजोन ओ थ्री गैस पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर पृथ्वी की रक्षा करती है। अब ध्यान दीजिएगा कि ओजोन गैस क्या होती है। तो बेसिकली आप देखिए, जो हमारा एटमॉस्फेयर है, इस एटमॉस्फेयर में मान लो ये पृथ्वी है, अब इस पर ये आपका हो गया क्षोभ मंडल, ये हो गया आपका समताप मंडल। तो समताप मंडल में क्या होता है, ओजोन गैस पाई जाती है, ओजोन गैस पाई जाती है ओ थ्री। अब देखिएगा कि जो ओ थ्री है यह सूर्य से आने वाली, मान लो ये सूर्य है, अब इस सूर्य से अलग-अलग टाइप की, अलग-अलग फ्रिक्वेंसी की रेजेस आती हैं जो सोलर स्पेक्ट्रम में हम लोग सीखते हैं। जैसे आप देखेंगे gamma rays, X rays, ultraviolet, visible rays, तो ऐसे आप देखेंगे अलग-अलग फ्रिक्वेंसी वाली रेजेस आती हैं पृथ्वी की ओर, जिसमें एक होती है पराबैंगनी किरण। अब पराबैंगनी किरण जो होती है, अगर यह सीधे पृथ्वी की सतह पर आ जाए तो अनेक तरह से हमको हार्म पहुंचा सकती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि पराबैंगनी एक हानिकारक किरण है। अब जो ओ थ्री है, यानी कि जो ओजोन है ये लगभग 16 किलोमीटर यानी पृथ्वी की सतह से 16 किलोमीटर की ऊंचाई से लगभग 45-40 किलोमीटर तक ये मिलती है और लगभग पृथ्वी की सतह से 22 किलोमीटर यानी 22 किलोमीटर के पास आप देखेंगे इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो यह गैस क्या करती है, जो पृथ्वी से आने वाली अल्ट्रावायलेट जो रेज है यानी जो पराबैंगनी किरण है उसको यह ऑब्जर्व कर लेती है और इसको ऑब्जर्व करके समताप मंडल का तापमान बढ़ जा, बढ़ा देती है। इसलिए अगर देखा जाए तो हम कहते हैं कि पृथ्वी की सतह से ऊंचाई बढ़ने पर बेसिकली तापमान घटता है। क्यों? क्योंकि नॉर्मल लैप्स रेट काम करता है। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है वैसे वैसे तापमान घटता है। क्यों? क्योंकि वायुमंडल की सघनता में कमी आ रही है। वायुमंडल की सघनता में कमी आने से सौर ऊर्जा का अवशोषण है उसका दर भी कम हो जाता है, जिसके कारण तापमान घटता है। कितना? 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर किलोमीटर ये लैप्स रेट है। बट आप अगर क्षोभ सीमा के पास जाओ, इसके बाद तापमान घटने के बजाय तापमान क्या होने लगता है? तापमान इंक्रीज करता है। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है जो सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज है उसको ओजोन किरण, ओजोन परत ऑब्जर्व करके समताप मंडल का तापमान को बढ़ाती है, जिसके कारण यहाँ पर एक तापीय विलोमता की स्थिति बन जाती है, थर्मल इन्वर्जन की स्थिति बनती है। और यही कारण है कि मौसम संबंधी समस्त गतिविधियाँ कहाँ पर होती हैं, तो आप कहेंगे क्षोभ मंडल में ही होती हैं। तो पराबैंगनी किरणों को ऑब्जर्व करके ये पृथ्वी पर आने से रोकती हैं, इसलिए हमारी पृथ्वी को हम कह सकते हैं पृथ्वी की हमारी रक्षा करती हैं, तमाम तरह के रोगों से हमें बचाती है। तो ये जो ओजोन लेयर है इसी को क्या कहते हैं, एक नाम याद रखिएगा पीटी के लिए, चैपमैन लेयर बोलते हैं इसको, इसको चैपमैन लेयर भी कहा जाता है। तो एक नया नाम है, इसको भी आपको याद रखना है। तो इस आधार पर अगर देखा जाए तो चौथा स्टेटमेंट भी सही है, या पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर पृथ्वी की रक्षा करती है। तब ऐसे में आप देखेंगे पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है और चौथा भी सही है। तो हम कह सकते हैं कि इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं है, कोई भी गलत नहीं है। तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से कोई नहीं।